हेलो फ्रेंड, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम एक फिर नए वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जिसमें आपको प्रधानमंत्री जो krishi sinchai yojana है उनके बारे में बताया जा रहा है। इसमें सिंचाई के जो संसाधन हैं उनके लिए आपको कौन-कौन से संसाधन हैं, कौन-कौन से संसाधनों आपको सब्सिडी मिलेगी। इस वीडियो में आपको ये जितने भी संसाधन की फ़ोटो लगी है, आपको भाई किन-किन संसाधनों पर आपको ये सिंचाई जो हमारे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है उसके बारे में बताया रहे हैं। यदि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी बता दी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत किन किन के बारे में हम किन किन पॉइंटों के बारे में हम चर्चा करेंगे, ये आपको पहले बता रहा हूँ कि सबसे पहले हम चर्चा करेंगे इसकी शुरुआत कब की गई थी, इसकी जो आवेदन हेतु जो पात्रता है वो क्या क्या होनी चाहिए आपके पास, इसके जो महत्वपूर्ण बिंदु है इसको लागू करने वाले जो इसके जो लाभ है वो किस किस को लाभ मिलेगा, इसके जो आवश्यक दस्तावेज है वो कौन कौन से हैं और इसकी जो सब्सिडी है वो कौन कौन से उपकरण हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। चलते हैं हमारा नेक्स्ट कि लिखा है कि प्रधानमंत्री जो krishi sinchai yojana है उसकी शुरुआत कब की गई थी। इसकी जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत एक जुलाई 2015 को इसकी शुरुआत की गई है। अब इसकी डेट आगे बढ़ा दी गई है। आगे इसका तो दूसरा पॉइंट है कि इसकी जो लाइन है कि हर खेत को पानी, प्रति बूंद अधिक सिंचाई, इसके आधार पर यह इस योजना को शुरू की गई है कि हर खेत को पानी, अधिक प्रति बूंद अधिक फसल, मतलब कि कम पानी में अधिक उत्पादन करने के बारे में इस इसकी जो लाइन है वो इसके बारे में बता रहा है। आगे चलते हैं कि लिखा है कि ये किसानों के प्रति एक राष्ट्रीय योजना है, मतलब किसानों के लिए यह सबसे अच्छी योजना है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ऐसी ही आने वाली नई नई जो योजना है उनके बारे में हम सबसे पहले आपको बता सकें। चलते हैं नेक्स्ट। आगे लिखा है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना हेतु जो पात्रता है उसके बारे में चर्चा करें कि आवेदन का किसान होना जरूरी है। सबसे पहले पात्रता यह है कि वो किसान होना जरूरी है। आगे इसकी जो दूसरी पात्रता है कि किसान के पास खेती करने योग्य भूमि होनी चाहिए। तीसरी जो पात्रता है क्या है कि इस योजना में किसी भी जाति वर्ग का किसान आवेदन कर सकता है, मतलब किसी भी जाति वर्ग का किसान आवेदन कर सकता है। हमारा फोर्थ नंबर जो पात्रता है कि जो किसान सहकार समिति, सहायता समूह, उत्पादक कृषक या ई कोऑपरेटिव ट्रस्ट और कंपनियां आदि से संबंध रखता है वे भी इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। आगे जो हमारा फिफ्थ नंबर पॉइंट है कि ऐसे किसान जो पिछले सात वर्षों से लीज एग्रीमेंट के तहत उस भूमि पर कृषि कर रहे हैं वे भी इस योजना में आवेदन कर सकते हैं।
आगे जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है ये पाँच नंबर है कि मतलब सात वर्षों से किसी भी लीज पर आप एग्रीमेंट ले, ले रखे हैं किसी भूमि को तो उसको कर रहे हैं तो आप इस प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के हेतु आप लाभ ले सकते हो। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री जो krishi sinchai yojana के जो महत्वपूर्ण बिंदु है, इसके जो लागू करने वाले जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो तीन महत्वपूर्ण बिंदु है इस योजना के। इन तीन बिंदुओं के बारे में चर्चा करें। जो पहला बिंदु है वो है कि ए आई बी पी यानी तीव्र सिंचाई लाभ कार्यक्रम, इसके आधार पर सबसे पहला पॉइंट ये। दूसरा एच के के पी मतलब ये हर खेत को पानी, ये दूसरी इसकी लाइन है। तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु है कि डब्ल्यू डी सी यानी वो वाटर सेट डेवलपमेंट प्रोग्राम। इन तीन बिंदुओं के आधार पर ही इस योजना को लागू किया जा रहा है। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री किसी कृषि सिंचाई योजना के जो लाभ है वो किन किन को लाभ मिलेगा। क्या सर्वप्रथम इस योजना के अंतर्गत किसान भाइयों को सिंचाई उपकरण के लिए सब्सिडी प्रदान की जाती है, मतलब कि सिंचाई उपकरण है उनके लिए आपको ये प्रदान की जाती है। आगे चलते हैं कि पीएम कृषि सिंचाई योजना के सामान्य राज्यों में पिचहत्तर परसेंट तक खर्च केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा, जबकि 25 परसेंट खर्च राज्य करेगी। ये 2022 के डाटा है। मतलब कि सामान्य वर्ग के जो राज्य है ना, उनमें राज्य में पिचहत्तर परसेंट तो केंद्र सरकार करेगी और 25 परसेंट हमारी सरकार कौन करेगी, राज्य सरकार करेगी। जबकि हमारा दूसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में है ना, उसमें जो पहाड़ी इलाकों के लिए उनका मानक अलग है। पहाड़ी राज्यों में केंद्र सरकार का शेयर नब्बे परसेंट रहेगा, जबकि राज्य सरकार का शेयर कितना रहेगा, दस परसेंट रहेगा। ये ओनली फॉर पहाड़ी इलाकों के अंदर बताया जा रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की जो सब्सिडी है उनके उपकरण कौन कौन से हैं। जैसे कि हमारा सब्सिडी का जैसे फुहारा पाइपलाइन सेट हो गया, फुहारा हो गया, ड्रिप स्प्रिंकलर हो गया, भूमिगत पाइपलाइन हो गया, विद्युत पंप हो गया, डीजल पंप हो गया, सौर पंप हो गया। इस प्रकार के बहुत सारे हैं जो किन किन उपकरणों पर यह सब्सिडी दी जा रही है। आपको इस सब्सिडी के पता करने वाले उपकरणों की जो हमने जो पीडीएफ है वो आपको एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी जाएगी, उससे आप इस वीडियो की जो संपूर्ण जानकारी है वो भी आप इस इस पीडीएफ में आपको दे दी जाएगी नीचे, वो आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है भाई किन किन योजनाओं पर, किन किन उपकरणों पर आपको सब्सिडी दी जाएगी। ठीक है, आगे चलते हैं। हमारा जो आगे नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं ए टू जेड पर, तो Emitra Gyan पर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ऐसी ही आने वाले नए नए अपडेट आपको बताई जाएगी। और इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश कर रहे हैं, आपको संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं, हमारा सौ परसेंट इस वीडियो हम दे रहे हैं। चलते हैं नेक्स्ट के अंदर आगे हैं कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना हेतु जो आवश्यक दस्तावेज है वो कौन कौन से दस्तावेज हैं। पहला दस्तावेज है हमारा आधार कार्ड, आपके पास आधार कार्ड होना जरूरी है। दूसरा दस्तावेज है मोबाइल नंबर आपके पास होना जरूरी है।
मोबाइल नंबर होना ज़रूरी है, वो भी वर्तमान में चालू मोबाइल नंबर आपके पास होना ज़रूरी है। आगे चलते हैं कि बैंक की डायरी आपके पास होना ज़रूरी है। बैंक की डायरी आपके पास होगी, ये ध्यान रखिए जो आधार कार्ड में नाम है वो भी आपकी बैंक की डायरी में नाम होना चाहिए, सेम नाम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? समान नाम होना चाहिए। यदि समान नाम नहीं है तो आप या आधार कार्ड को चेंज कराइए या फिर बैंक की डायरी, मतलब आधार कार्ड में जो नाम है वो भी बैंक की डायरी में आपको करवाना है। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई हेतु अगला जो डॉक्यूमेंट है हमारा वह है वोटर आईडी कार्ड और दूसरा हमारे पास पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आपके पास होना चाहिए। वोटर आईडी कार्ड आपके पास इस प्रकार का और पासपोर्ट साइज़ आपके पास फ़ोटो ये होनी ज़रूरी है। आगे चलते हैं, हमारा जो पॉइंट है कि आपके पास जमाबंदी की नकल होनी ज़रूरी है। इस प्रकार की आप ये ऑनलाइन जमाबंदी की नकल है वो निकाल सकते हो। आगे जो हमारा जमा ज़मीन का जो नक्शा होता है वो भी आप ऑनलाइन निकाल सकते हो। इन दोनों पर आपको क्या करना है कि नकल पर और ज़मीन के नक्शे पर पटवारी के हस्ताक्षर और सील लगी होनी चाहिए। आगे चलते हैं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए A to Z Emitra Gyan को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ही आपको आने वाली नई आई अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय किसान, जय हिंद।